नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel mister SSC previous year में। तो दोस्तों ये जो आज करने वाले हैं वो है SSC CHSL 2020 का जो 10 तारीख का सेकंड शिफ्ट है। थर्ड शिफ्ट मैंने पहले करा दी थी और ये आपकी सेकंड शिफ्ट है। और इसी तरीके से धीरे धीरे सारे सेट कंप्लीट हो जाएंगे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। और इंग्लिश का भी पीछे चल रहा है थोड़ा सा, उसमें टेक्निकल इशू हो जाता है, लेकिन फिलहाल में आप जुड़ सकते हो। इंग्लिश का भी यहाँ पे कंटिन्यूसली आपको मिलेगा, रीजनिंग पे काम चल रहा है तो वो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये सब चीज़ें आपको मिल जाएंगी। और अगर हाँ यार, कोई अगर उत्तराखंड की, अगर उत्तराखंड एग्ज़ाम की अगर तैयारी कर रहा है यूके ट्रिपल एस सी की, तो एक बार वो ज़रूर एक ग्रुप से जुड़ जाएँ। बहुत अच्छा ग्रुप है, वहाँ से आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएंगी, ठीक है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप जुड़ सकते हो, ठीक है। तो देख लेना ये जो पहला क्वेश्चन है वो क्या है। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित आलेख का अध्ययन करें और बाद में दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। किसी छात्र छात्रवृत्ति परीक्षा में विभिन्न कॉलेजों से भाग लेने वाले और इसमें उत्तीर्ण होने वाले छात्रों की संख्या इस प्रकार है, ठीक है। तो एक तरीके से क्या है, ये बच्चे हैं और ये क्या पूछ रहा है, कॉलेज एक्स से छात्रवृत्ति, यानी कि कॉलेज एक्स, कॉलेज एक्स कौन सा हो गया, ये भाग लेने वाले कौन से होंगे, ये आपके ब्लू वाले दिख रहे हैं, ठीक है। ये हो गए, कितने हो जाएंगे, यानी कि तीन हज़ार और, और उसमें उत्तीर्ण होने वाले छात्रों की संख्या से अनुपात, तो इसमें कितने हो रहे हैं छात्र जो पास हो रहे हैं वो कितने हो रहे हैं, अठारह सौ हो रहे हैं, ठीक है, अठारह सौ हो रहे हैं। तो क्या निकालना है, इसका रेशो निकालना है। दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, छः पंचे तीस और छः तिया अठारह, यानी कि जो रेशो आ जाएगा वो कितना आ जाएगा दोस्तों, यानी कि पाँच रेशो तीन, जो कि आपके ऑप्शन एक में दिख रहा होगा। आसान क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर दो, दो देख लेते हैं, क्या कह रहा है, कितने प्रतिशत छात्रों ने बीस अंक से कम प्राप्त किए, यानी कि बीस अंक से कम प्राप्त किए कितने प्रतिशत छात्रों ने। तो देखो कितने, यानी कि आठ सात पंद्रह, पंद्रह दो सत्रह, सत्रह और आठ कितना हो जाएगा, सत्रह और आठ हो जाएगा आपका, यानी कि पच्चीस। ये तो बीस अंक से कम प्राप्त किए, और उन्नीस पाँच कितना हो जाएगा, चौबीस, यानी कि पच्चीस और चौबीस ये आपके टोटल स्टूडेंट हो जाएंगे। पाँच चार नौ और दो दूनी चार, सॉरी दो दो चार कितना हो जाएगा, उनचास इंटू में कितना हो जाएगा, हंड्रेड, ठीक है। अगर मैं यहाँ से एक चीज़ देखूँ, कुछ गड़बड़ हो रहा है, एक बार फिर से रीचेक कर लेते हैं। आठ सात पंद्रह, पंद्रह और आठ कितना हो जाएगा, पंद्रह और आठ तेईस, तेईस हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस दस पैंतीस और पाँच चालीस हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे ये आपका चालीस हो जाएगा, ठीक है। ये चालीस आ जाएगा, तो बीस दूनी चालीस और बीस पंचे सौ और पच्चीस पंचे कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस के बटे में कितना हो जाएगा दो, और इसको जब मैं सॉल्व करता हूँ तो कितना हो जाता है, sixty two point five percent आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए इसके अंदर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लेते हैं, क्या कह रहा है, इस तरीके का क्वेश्चन है और देखने में तो काफ़ी बड़ा लग रहा है और डरावना से लग रहा है, लेकिन डरावना नहीं है, बहुत आसान क्वेश्चन है। क्या कहता है, in a workshop with eighty students and ten resource persons, ठीक है, sweet were distributed at the end of the workshop. Workshop खत्म होने के बाद में उनको मिठाइयाँ बांटी जाती है। The amount spend for distributing sweets to each students was thirty percent of the total number of students. अगर मैं टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की बात करूँ तो कितना है, और इसका मैं थर्टी परसेंट निकालता हूँ तो कितना हो जाएगा, यानी कि दो जीरो से ये दो जीरो कट जाएगा, कितना, यानी कि चौबीस। एक एक बात बताओ कि टोटल कितना था, यानी कि अस्सी, यानी कि अस्सी तो था ही, और इसको चौबीस मिल रहे हैं एक को, तो टोटल कितनी जो जो मिठाइयाँ डिस्ट्रीब्यूट होंगी कितनी होंगी, जीरो आठ चौक बत्तीस की तीन, आठ दूनी सोलह तीन कितना हो जाएगा, उन्नीस सौ बीस हो जाएंगी। अब फिर क्या कह रहा है, and and amount spend towards each resource person was forty percent of the total number of students. आपको पता है जो रिसोर्स पर्सन थे वो कितने थे, दस थे, और जो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट थे वो कितने थे, अस्सी थे। इसका अगर मैं फोर्टी परसेंट निकालता हूँ तो दोस्तों कितना हो जाएगा, यानी कि आठ चौक बत्तीस हो जाएगा, यानी कि दस तो आपके रिसोर्स पर्सन थे और एक को कितना मिल रहा है बत्तीस, तो टोटल कितना मिल जाएगा, यानी कि तीन सौ बीस। उन्नीस सौ बीस और तीन सौ बीस कितना हो जाएगा, यानी कि लास्ट सेकंड जो सेकंड लास्ट डिजिट होगी चार हो जाएगी, तो इसमें से आराम से कर लोगे, उन्नीस तीन कितना हो जाएगा, उन्नीस तीन बाईस, बाईस सौ चावल, बाईस सौ चालीस आपका आंसर हो जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन था, बस थोड़ा सा देखने के लिए आपको लगेगा कि बहुत लंबा चौड़ा क्वेश्चन है, बाकी क्वेश्चन बहुत आसान था। अब देखो क्वेश्चन नंबर चार क्या कहता है कि ये आपको पाई चार्ट किसी शहर में P Q R S T में पांच विभिन्न संस्थानों में स्नातक और स्नातकोत्तर। स्नातक क्या होते हैं, स्नातक होते हैं आपके स्नातक होते हैं आपके ग्रेजुएट, और स्नातकोत्तर होते हैं आपके जो पीजी, जो जैसे M com, B S C, M S C और एम ए टाइप का होता है ना, तो इसको बोलते हैं स्नातकोत्तर, यानी कि पीजी बोलते हैं इसको, पोस्ट ग्रेजुएशन, ठीक है। तो पांच विभिन्न संस्थानों में स्नातक स्तर के छात्रों की कुल संख्या कितनी है, बारह हज़ार चार सौ है, और पांच विभिन्न संस्थानों में स्नातकोत्तर स्तर में छात्रों की कुल संख्या कितनी है, आठ हज़ार है। तो ये आपके पास में इन्फो दी हुई है। और क्या कह रहा है कि संस्थान पी आर टी, अगर संस्थान पी आर टी की बात करूँ स्नातक स्तर पर, तो स्नातक स्तर पर ये है आपका, तो पी और आर और टी, तो पी और आर, पी आर टी कितना हो जाएगा, यानी कि बीस, तीस, चालीस, चालीस तो हो गया, पाँच दो सात और चार कितना हो जाएगा, ग्यारह, यानी कि कितना हो जाएगा, इक्यावन परसेंट हो जाएगा। अगर मैं बारह हज़ार चार सौ का इक्यावन परसेंट निकालूँ, यानी कि बारह हज़ार चार सौ का अगर मैं इक्यावन परसेंट निकालूँ तो दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, ठीक है, एक सौ चौबीस इंटू में कितना हो जाएगा, पाँच चौक बीस की दो, पाँच दूनी दस, तो कितना हो जाएगा बारह की एक, पाँच एकम पाँच और एक कितना हो जाएगा छः, यानी कि टोटल कितना आ गया चार दो और तीन, यानी कि तिरसठ सौ चौबीस आ जाएगा, ठीक है।
और पी आर और टी यानी कि पी आर और टी में स्नातकोत्तर छात्रों के छा, स्तर के छात्रों की औसत संख्या के बीच अंतर बताना है कितना हो जाएगा। अगर मैं इसका देखता हूँ यानी कि तीस, चालीस और पचास, ये पचास हो जाएगा, ठीक है। छः और सात कितना हो जाएगा, तेरह, यानी कि कितना हो जाएगा टोटल तिरसठ परसेंट हो जाएगा। यानी कि आठ हज़ार का आपको क्या निकालना है, तिरसठ परसेंट निकालना है। दो जीरो से दो जीरो कट जाएगी, जीरो, आठ तीन चौबीस की कितनी हो जाएगी दो, आठ छः अड़तालीस और दो कितना हो जाएगा यानी कि पचास। तो टोटल कितना हो गया पाँच हज़ार चालीस हो गया। अगर मैं इसका डिफरेंस निकालता हूँ तो कितना हो जाएगा दोस्तों, यानी कि चार और बारह में से चार जाएगा आठ, और यहाँ पे कितना आ जाएगा दो, और छः में से पाँच जाएगा कितना बचेगा एक, यानी कि बारह सौ चौरासी। बस इसका क्या निकालना है आपको, औसत निकालना है। तो कितने स्टूडेंट से, तीन तरह के स्टूडेंट से इसको तीन से भाग कर दो, तीन एकम तीन, तीन चौक बारह, तीन दूनी तीन दूनी छः और तीन अट्ठे चौबीस, कितना हो जाएगा आंसर, यानी कि चार सौ अट्ठाईस आपका आंसर हो जाएगा। यही आपका आंसर है। आसान क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर पाँच देख लेते हैं। पाँच में क्या कह रहा है कि पिचहत्तर सौ की धनराशि पर चार वर्ष में प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है, क्या हो जाएगा यदि प्रथम दो वर्ष के लिए ब्याज दर बीस परसेंट है, यानी कि जो फर्स्ट टू ईयर की जो रेट है वो कितनी है, ट्वेंटी परसेंट है, और अगले दो वर्ष के लिए जो ब्याज दर कितना है, अगले दो वर्ष के लिए टेन परसेंट है। तो ब्याज की गणना वार्षिक चक्रवृद्धि आधार पर होती है। तो बोल रहा है कि ब्याज कितना हो जाएगा, आपको पता है कि पिचहत्तर सौ की धनराशि है और चार वर्ष में प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करना है, यानी कि प्रथम दो वर्ष के लिए ब्याज कितना है ट्वेंटी परसेंट और अगले दो वर्ष के लिए ब्याज कितना है दस प्रतिशत वार्षिक है। तो अब इसके अंदर से आप क्या कर सकते हो भाई, आप क्या कर सकते हो, यानी कि पचहत्तर सौ है, अगर मैं यहाँ पे नेट रेट निकाल देता हूँ तो शायद थोड़ा सा लंबा पड़ जाए, तो मैं क्यों नेट रेट निकालूंगा, यानी कि ट्वेंटी परसेंट की अगर मैं बात करता हूँ तो कितना हो जाता है, यानी कि एक के बटे में पाँच, यानी कि, और आपको पता है फार्मूला क्या होता है, वन वन प्लस में आर के बटे में सौ, और यहाँ पे क्या होता है ईयर होता है, ये इस तरीके से होता है। तो पचहत्तर सौ तो है ही, पचहत्तर सौ का है, तो अगर मैं यहाँ पे कितना है बीस परसेंट, बीस के बटे में सौ और प्लस में एक, तो बीस एकम बीस, बीस पंचे सौ, तो कितना हो जाएगा पाँच एकम पाँच और एक कितना हो जाएगा छः, यानी कि छः के बटे में पाँच इंटू में कितना हो जाएगा छः के बटे में पाँच, और ये दस परसेंट है, दस परसेंट का क्या मतलब हो रहा है, यानी कि दस से कोई चीज़ ग्यारह पे इंटू में ग्यारह के बटे में ग्यारह के बटे में दस इंटू में ग्यारह के बटे में दस, यानी कि टोटल चार साल की बात कर रहा है, क्या हो जाएगा, यानी कि देखो दो जीरो से होते ये दो जीरो कट जाएंगे और पाँच पंचे पच्चीस या कितना हो जाएगा पिचहत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगर मैं इसका मल्टीप्लिकेशन करता हूँ ग्यारह और ग्यारह कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस, और एक सौ इक्कीस इंटू छः करूँगा तो कितना हो जाएगा छः कम छः, छः दूनी बारह की एक, छः कम छः और एक सात, सात सौ छब्बीस इंटू में छः कितना हो जाएगा छः छः छत्तीस की तीन, और छः दूनी बारह तीन पंद्रह की एक, छः सत्ते बयालीस और एक कितना हो जाएगा तैंतालीस, इंटू इसको कर दो तीन से, तीन छः अठारह की एक, तीन पंजे पंद्रह सोलह की एक, तीन तीन नौ और एक दस की एक, तीन चौक बारह और एक तेरह, कितना हो जाएगा यानी कि जो इसका प्रिंसिपल, जो जो इसका अमाउंट मिलेगा ना, यानी कि चार साल के बाद वो कितना हो जाएगा, तेरह हज़ार अड़सठ हो जाएगा। तो आपको क्या करना है दोस्तों, यानी कि इसमें से आपको पचहत्तर सौ घटा देने हैं। जब आप पचहत्तर सौ घटाओगे तो कितना बचेगा, आठ छः दस में से पाँच जाएगा पाँच और बारह में से सात जाएगा, कितना बचेगा, पचपन सौ अड़सठ। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन सी में दिख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर छः देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छः क्या कह रहा है, यदि किसी वृत्त की जीवा की लंबाई आठ अंडर रूट तीन है, तो देखो इस तरीके का एक सर्कल है और इसकी जो जीवा की लंबाई वो कितनी है, यानी कि आठ अंडर रूट तीन दी हुई है, जो कि जीवा के एक छोर पर खींची गई स्पर्श रेखा के साथ साठ डिग्री का क्या बनाती है, कोण बनाती है। ठीक है, अगर देखो आप इस तरीके का देखो, ये जीवा है और ये इसके जो टेंजेंट है वो इस तरीके की टेंजेंट है और यहाँ से वो साठ डिग्री का क्या बनाती है, कोण बनाती है। कितने का, यानी कि साठ डिग्री का कोण बनाती है। तो वृत्त की त्रिज्या बतानी कितनी हो जाएगी। अच्छा एक बात बताओ कि ये साठ है मैंने मान लिया, और ये आपका क्या हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा आपका, यानी कि ये हो गया है आपका रेडियस, ये आपका सेंटर हो गया, ये आपकी रेडियस, ये भी आपकी रेडियस। जब ये साठ है तो ये कितना हो जाएगा, यानी कि ये आपकी एक सौ बीस हो जाएगी, यानी कि एक क्वाड्रिलेटरल है। ठीक है, ये साठ है तो, और आप ऐसे भी दे सकते हो कि ये वाला जो एंगल बनेगा ना पूरा, ये कितने का बनेगा, नब्बे का बनेगा। और अगर आप इस तरीके से अगर इसको खींचोगे ना तो ये कितने का रह जाएगा, तीस का रह जाएगा। नब्बे और तीस कितना हो जाएगा, एक सौ बीस, और ये आधा हो जाएगा, कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके का अगर बनता है तो अगर ये और ये वाला एंगल दोनों मिला के कितना होता है, एक सौ अस्सी हो जाता है। क्लियर है। अगर मैं इसको एक सीधी रेखा भी खींचता हूँ ना, अगर मैं एक सीधी रेखा भी खींचता हूँ तो ये जो लेंथ थी वो कितनी थी पूरी, आठ अंडर रूट तीन थी, तो ये कितना हो जाएगा, चार अंडर रूट तीन हो जाएगा। क्लियर है यहाँ से चीज़। ठीक है, और ये जो आपका ये है वो कितना हो जाएगा, नाइन्टी का हो जाएगा, ये साठ का हो जाएगा, तो ये कितने का एंगल हो जाएगा, यानी कि तीस का हो जाएगा। क्या रेडियस पूछ रहा था ना, क्या हो जाएगा। अब देखो साठ के सामने कितना होता है, अंडर रूट तीन होता है, यानी कि अंडर रूट तीन की वैल्यू कितनी दी हुई है, यानी कि चार अंडर रूट तीन दी हुई है, तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, चार अंडर रूट तीन के बटे में कितनी हो जाएगी भाई, यानी कि ये हो जाएगी अंडर रूट तीन, अंडर रूट तीन से अंडर रूट तीन चला जाएगा तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, यानी कि चार हो जाएगी। आपको पता है रेडियस यानी कि नाइन्टी के सामने कितना होता है, यानी कि दो यूनिट, यानी कि दो यूनिट की वैल्यू निकालनी है, एक यूनिट की वैल्यू आपको चार दे रखी है, तो दो यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आठ। यानी कि सिंपल सा क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन था, सिर्फ थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग की बात थी और कुछ नहीं थी। एक बार और देख लेते हैं क्वेश्चन क्या कहता है कि इसकी जो रेडियस है वो आपको, सॉरी जो इसकी कॉर्ड है वो दे रखी है कितनी, आठ अंडर रूट तीन की है, और इसके साथ में टेंजेंट पे ये साठ डिग्री का एंगल बनाता है। ठीक है, अगर ये साठ हो जाएगा तो ये कितने का हो जाएगा, एक सौ बीस का हो जाएगा। ठीक है, और ये जो है इस तरीके से एक कॉर्ड खींची गई है जो कि आठ अंडर रूट तीन की है, तो ये चार अंडर रूट तीन ये वाला हो जाएगा और चार अंडर रूट तीन ये वाला हो जाएगा।
ठीक है, और ये वाला जो एंगल क्या बनेगा, 90 का बनेगा, और ये कितने का हो जाएगा, 60 का हो जाएगा। 60 के सामने अंडर रूट तीन होता है, 90 के सामने दो होता है, और इस अंडर जो 30 के सामने एक होता है। लेकिन हमसे ये वाली लेंथ नहीं पूछी है और ये वाली लेंथ दे रखी थी, ईजिली आराम से क्वेश्चन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं। X Y and Z are three positive numbers such that Y is four Y, four by five times of X, ठीक है, and Z is five by eight times of Y. आप कह सकते हो किस तरीके से क्वेश्चन बन रहा है कि जो एक्स वाई जेड है ना, एक धनात्मक संख्याएं हैं, और जो वाई है यानी कि एक्स का चार बटे पाँच गुना है, यानी कि जो एक्स हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, चार के बटे में पाँच गुना हो जाएगा। और क्या कह रहा है, जो जेड है, जो जेड है वो वाई का कितना है, पाँच के बटे में आठ गुना दे रखा है। ये यहाँ पे इतना दे रखा था। अब मैं क्या करता हूँ, इसको मैं रेशियो में कन्वर्ट कर लेता हूँ। देखो एक्स वाई और जेड, यानी कि एक्स वाई की बात करूँगा तो कितना दे रखा है, यानी कि पाँच और चार दे रखा है। और अगर मैं वाई और जेड की बात करता हूँ तो कितना दे रखा है, आठ और पाँच दे रखा है। अब यहाँ पे वाई कितना है आठ और यहाँ पे वाई कितना है चार। मैं इसको सेम कर लेता हूँ, तो इसको मैं दो से मल्टीप्लाई करता हूँ और इसको मैं एक से मल्टीप्लाई करता हूँ, ठीक है। जब मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये कितना हो जाएगा, पाँच दूनी दस, दो चौके आठ और दो पंचे, सॉरी यहाँ से तो मल्-, यहाँ से होगा नहीं, यहाँ से नीचे से एक से करना था, एक पंचे पाँच, ठीक है। आप कह सकते हो कि हम्म, आप कह सकते हो कि ये तो आपका टेन ए हो गया, ये आठ ए हो गया और ये पाँच ए हो गया। और क्या कह रहा है फिर, यदि संख्या एक्स वाई जेड के व्युत्क्रम क्रम यानी कि उसके इसके अपोजिट की बात कर रहा है, यानी कि if the average of reciprocals of the numbers X Y Z is seventeen by two forty then the average of three times of X and five, five times of Y will be, ठीक है। अब इस तरीके से देखो, ये आपके पास x की जो वैल्यू आ गई वो कितनी आ गई, टेन ए, वाई की वैल्यू कितनी आ गई एट ए और z की वैल्यू कितनी आ गई पाँच ए। इस तरीके से आपको चीज़ें आ गई हैं। अब मैं इसका अगर व्युत्क्रम का अगर औसत की बात करता हूँ तो इसका व्युत्क्रम कितना हो जाएगा, यानी कि टेन ए, और इसका कितना हो जाएगा आठ ए, और इसका कितना हो जाएगा वन बाई फाइव ए। और इसकी अगर मैं एवरेज निकालता हूँ तो इसका एवरेज कितना दे रखा है, यानी कि सत्रह के बटे में दो सौ चालीस दिया हुआ है। यहाँ तक सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब देखो यानी कि दस, आठ और पाँच ए, ठीक है, ये पाँच ए, अगर मैं इसका एलसीएम ले लेता हूँ तो कितना आ जाएगा, यानी कि इसका एलसीएम आ जाएगा चालीस ए, और ऊपर कितना बनेगा, यानी कि दस चार बन जाएगा और आठ पंचे चालीस बन जाएगा और पाँच अट्ठे चालीस बन जाएगा। ये यहाँ पे तीन है, ये तीन मल्टीप्लाई हो जाएगा और कितना हो जाएगा सत्रह के बटे में दो सौ चालीस हो जाएगा, ठीक है। आठ पाँच तेरह चार सत्रह, और सत्रह से ये सत्रह कट जाएगा और तीन, तीन अट्ठे चौबीस अस्सी, चालीस एकम चालीस, चालीस दूनी अस्सी, यानी कि जो ए की वैल्यू वो कितनी आ जाएगी, दो आ जाएगी। अब आपके पास वैल्यू निकालो दोस्तों, वैल्यू कितनी हो जाएगी, यानी कि ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी दस दूनी बीस, और वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी आठ दूनी सोलह, और जेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी पाँच दूनी दस हो जाएगी। अब क्या कह रहा है कि x के तीन गुने, यानी कि x का तीन गुना कितना हो जाएगा साठ, और वाई के पाँच गुना की बात कर रहा है, वाई का पाँच गुना कितना हो जाएगा, सोलह पंचे अस्सी। और आपको क्या निकालना है, इसका एवरेज निकालना है, यानी कि अस्सी और साठ कितना हो जाएगा, एक सौ चालीस। इसको जब आप दो से भाग करोगे कितना आ जाएगा, सत्तर, और यही आपका क्या है, आंसर है। थोड़ा सा क्वेश्चन लैंग्वेज हो सकता है, बाकी समझने की बात थी इसको, लेकिन गलत करने के चांसेस सबसे ज़्यादा हो जाएंगे इस क्वेश्चन को देखते के साथ ही पजल हो जाएंगे बहुत सारे बच्चे, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आप लोग अगर पहले से ही करके जाओगे ना तो आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। आपको पता कैसे चलेगा, इसलिए बोलते हैं कि previous year paper लगाने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर आठ की बात कर लेता हूँ, यानी कि पंद्रह व्यक्ति प्रतिदिन छः घंटे काम करके नौ सौ रुपये कमाते हैं, समझ रहे हो, यानी कि पंद्रह व्यक्ति प्रतिदिन छः घंटे काम करके नौ सौ रुपये कमाते हैं, तो बीस व्यक्ति प्रतिदिन घंटे बीस व्यक्ति प्रतिदिन दस घंटे काम करके कितने रुपए कमाएंगे। सीधी सी बात है, पंद्रह इंटू में छः और अपॉन में कितना हो जाएगा नौ सौ, और यहाँ पे कितना हो जाएगा बीस इंटू में दस, और ये नहीं पता मेरे को, मैं इसको एक्स मान लेता हूँ, ठीक है। पंद्रह छिक नब्बे और इससे काटूंगा तो कितना आ जाएगा, यानी कि दस आ जाएगा, और एक्स ये हो जाएगा, एक्स इधर आ जाएगा, बीस इंटू दस इंटू दस कितना हो जाएगा, दो हज़ार आपका आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन फर्स्ट आपको दिया हुआ है। आसान क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर नौ देख लेते हैं, क्या कहता है कि दो सौ चौरासी के बटे में पाँच, यानी कि दो सौ चौरासी के बटे में पाँच और डिवाइड दे रखा है इस तरीके से, चार के बटे में पाँच और इंटू में इस ब्रैकेट को सॉल्व करूंगा तो कितना हो जाएगा तीस चालीस, और ये कितना हो जाएगा पचास, और माइनस का ग्यारह पंचे पचपन और तीन कितना हो जाएगा अट्ठावन के बटे में पाँच हो जाएगा, ठीक है। पाँच एकम पाँच और पाँच धाम पचास हो जाएगा, दो सौ चौरासी के बटे में कितना हो जाएगा पाँच डिवाइड, और चार धाम कितना हो जाएगा चालीस, और ये कितना है अट्ठावन के बटे में पाँच है, यानी कि फिफ्टी एट बाई फाइव हो जाएगा। क्लियर, यानी कि अब क्या हो जाएगा दो सौ चौरासी के बटे में पाँच डिवाइड और चालीस पंचे कितना हो जाएगा दो सौ, और यहाँ पे कितना हो जाएगा अट्ठावन, और अपॉन में कितना हो जाएगा फाइव हो जाएगा, ठीक है। एक स्टेप और है, यानी कि दो सौ चौरासी के बटे में पाँच, और ये जो डिवाइड का है अगर मैं इसको साइन चेंज करूँगा मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये पाँच तो हो जाएगा ऊपर, और दो सौ में से अट्ठावन जाएगा, यानी कि दस में से आठ जाएगा दो, और उन्नीस में से पाँच जाएगा कितना बचेगा, यानी कि चौदह बच जाएगा, ठीक है। एक सौ बयालीस एकम एक सौ बयालीस, एक सौ बयालीस दूनी कितना हो जाएगा दो सौ चौरासी, इस पाँच से ये वाला पाँच कट जाएगा, आंसर कितना आ जाएगा दो, ये कि आपको ऑप्शन दो में दिख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर दस देख लेते हैं, यानी कि कॉस सिक्सटी की वैल्यू क्या हो जाएगी, यानी कि कॉस सिक्सटी की वैल्यू वन बाई टू होती है, और कॉस थर्टी की वैल्यू कितनी हो जाती है अंडर रूट तीन के बटे में दो होती है, माइनस साइन सिक्सटी की वैल्यू कितनी हो जाएगी अंडर रूट तीन के बटे में दो हो जाएगी, और साइन तीस की वैल्यू क्या हो जाएगी भाई, ये इसके बदले हो जाएगी वन बाई टू। अब सिंपल सी बात है, इससे ये कट जाएगा तो जीरो आना है, नॉर्मल सा क्वेश्चन था, बहुत आसान क्वेश्चन था, इसमें टाइम खराब करने की कोई जरूरत है नहीं।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह, चैनल को यार जरूर सब्सक्राइब कर लेना और इसी तरीके से आपको चीज़ें मिलती रहेंगी टाइम टू टाइम। अब देखो यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा और तीन कॉस स्क्वायर थीटा, यहाँ पे क्या दे रखा है, जीरो दे रखा है। आपको x की वैल्यू निकालनी है और जो x यानी कि जो थीटा है वो जीरो और नब्बे के बीच में, तो इसमें ना आप हमेशा कैसे जाओगे, इसमें आप हमेशा ऑप्शन से ही जाओगे, ठीक है। तो देखो साइन स्क्वायर थीटा और माइनस का ये जो इधर आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, तीन कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा। अब देखो साइन स्क्वायर थीटा और यहाँ पे आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, यानी कि कॉस स्क्वायर थीटा, और ये तो तीन है ही। अब यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा अपन में कॉस स्क्वायर थीटा क्या होता है, यानी कि टेन स्क्वायर थीटा होता है, ठीक है। क्या होता है, यानी कि टेन स्क्वायर थीटा, और ये कितना हो जाएगा तीन। इससे मैं अगर स्क्वायर हटाऊंगा तो टेन थीटा कितना हो जाएगा, यानी कि टेन थीटा कितना हो जाएगा अंडर रूट थ्री। आपको पता है कि ये किसकी वैल्यू होती है, theta is equal to sixty की वैल्यू होती है, यानी कि आपका थीटा सिक्सटी आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह देख लेते हैं। ओ कौन, ओ केंद्र वाले, यानी कि इस तरीके से मैं एक सर्कल खींच लेता हूँ, ठीक है। ओ केंद्र वाले वृत्त में बाह्य बिंदु पी से, यानी कि एक यहाँ पे बिंदु है पी, यानी कि बाह्य बिंदु पी से पी ए और पी बी क्रमशः वृत्त के बिंदु ए और बी पर स्पर्श रेखाएं। देखो एक ये जो बाहर बिंदु है पी, इस पे क्या है, एक इस तरीके से क्या है टेंजेंट खींची गई है दो, ठीक है, ये एक टेंजेंट खींची गई है, यानी कि पी ए और पी बी दो टेंजेंट खींची गई हैं। ए ओ बी यानी कि ए ओ बी, यहाँ पे क्या है एक सेंटर ओ है, यानी कि ए ओ बी यानी कि ये ए और ओ और बी कितना दे रखा है यहाँ पे एक सौ सोलह दिया हुआ है, तो ओ पी बी की बात कर रहा है, ओ पी बी यानी कि ओ पी बी की बात कर रहा है। मैंने आपको इससे पहले एक और क्वेश्चन आ गया था, क्या आया था कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इन दोनों को मिला के कितना होता है, यानी कि एक सौ अस्सी होता है। तो एक सौ अस्सी में से जब आप एक सौ सोलह घटाओगे, दस में से छः जाएगा चार और सात में से एक जाएगा कितना बचेगा छः, कितना हो जाएगा चौंसठ। यानी कि इसका क्या मतलब है, यानी कि ये वाला जो एंगल बनेगा पूरा कितने का बन जाएगा, चौंसठ का बन जाएगा। और आपको ओ पी बी पूछ रहा है, ओ पी बी तो इसका आधा हो जाएगा, तो ये कितने का हो जाएगा, यानी कि बत्तीस डिग्री का आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन दो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, दो हज़ार तेरह, दो हज़ार पंद्रह और दो हज़ार सत्रह में उत्पादित ए प्रकार के वाहनों की कुल संख्या, यानी कि दो हज़ार तेरह तो ये हो जाएगा और दो हज़ार पंद्रह आपका ये हो जाएगा और दो हज़ार सत्रह आपका ये हो जाएगा। ए प्रकार की बात कर रहा है तो ए तो आपका ये डार्क साइड वाला ए हो जाएगा और जो हल्की शेडिंग है वो आपका बी हो जाएगा। ए प्रकार के वाहनों की कुल संख्या, यानी कि अब मैं इधर देख लेता हूँ तो ये कितना है, दो हज़ार तेरह के अंदर एक सौ बीस और दो हज़ार पंद्रह के अंदर दो सौ चालीस और दो हज़ार सत्रह के अंदर कितना है, यानी कि तीन सौ साठ दे रखा है, ठीक है। तो जीरो से जीरो आ जाएगा, छः चार दस तो कितना हो जाएगा बारह की एक, तीन दो पाँच छः और ये कितना हो जाएगा सात सौ बीस। इस सात सौ बीस, ठीक है, ए प्रकार के वाहनों की कुल संख्या का इकतीस सही एक बटा चार परसेंट, यानी कि अगर मैं इसका इकतीस सही चार बटे एक, एक, एक बटे चार परसेंट निकालता हूँ, यानी कि चार एकम चार, चार तिया बारह, यानी कि एक सौ पच्चीस के बटे में एक सौ पच्चीस के बटे में चार सौ, निकालता हूँ, यानी कि देखो एक जीरो से तो एक जीरो कट गया, आठ पंचे चालीस और आठ में बहत्तर, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस और पाँच पंचे पच्चीस, यानी कि पच्चीस में कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस हो जाएगा। पच्चीस में कितना हो गया, दो सौ पच्चीस हो जाएगा। वर्ष में निर्मित बी प्रकार के वाहनों की संख्या के बराबर है। अब देखो 225 यानी कि बी की बात कर रहा है, 225 किसके बराबर है, देखो ये क्या है, 2016 में बी कितना था, 225, यानी कि साफ साफ दिखाई दे रहा है और आसान क्वेश्चन था, टिक मार देंगे और आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ चौदह की बात कर रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, यानी कि x plus में x plus में वन अपॉन थ्री एक्स कितना दे रखा है, पाँच दे रखा है और आपको ये निकालना है, क्या करोगे, देखो यहाँ पे आपको क्या चाहिए, x चाहिए और यहाँ पे क्या दे रखा है आपको, थ्री एक्स दे रखा है। तो फिर मैं क्या करूँगा, इसको इसको मैं तीन से मल्टीप्लाई करता हूँ। जब मैं तीन से मल्टीप्लाई करूँगा तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, तीन एक्स, और यहाँ पे तीन से मल्टीप्लाई करूँगा, इस तीन से ये तीन कट जाएगा तो आपका पास क्या बचेगा, एक्स बचेगा, और यहाँ पे कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। नॉर्मल सी बात थी। अब आपको क्या निकालना है, इसका क्यूब निकालना है। तो इसका क्यूब निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, यानी कि एन का क्यूब, एन का क्यूब कर दिया कितना हो जाएगा, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस और पंद्रह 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 का क्यूब कितना होता है, तैंतीस पचहत्तर हो जाएगा शायद, है ना, एक बार देख लो, तैंतीस पचहत्तर होगा क्या, दो सौ पच्चीस कंफर्म कर लेते हैं, शायद हमारा क्वेश्चन गलत ना हो जाए। पाँच पंचे पच्चीस की दो और पाँच दूनी दस, दो कितना हो जाएगा बारह, पाँच दूनी दस और एक कितना हो जाएगा ग्यारह, इंटू में दो सौ पच्चीस हो जाएगा, दो सौ पच्चीस पाँच सात तीन और तीन कितना हो जाएगा, यानी कि तैंतीस सौ पचहत्तर हो जाएगा। इसमें से आपको क्या घटाना है, थ्री एन घटाना है, थ्री एन, एन कितना है, एन आपका हो जाएगा पंद्रह, और ये जो है यहाँ पे दे रखा है, यानी कि इसको तीन से भी मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। पंद्रह तीय पैंतालीस तीय कितना हो जाएगा, यानी कि तैंतीस सौ पचहत्तर माइनस पंद्रह तीय पैंतालीस तीय कितना हो जाएगा, एक सौ पैंतीस और घटा दोगे इसके अंदर से, एक सौ पैंतीस जब मैंने और घटा दिया तो जीरो, सात में से तीन जाएगा चार, तीन में से एक जाएगा दो, यानी कि बत्तीस सौ चालीस आपका आंसर हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन एक में दिख रहा होगा। यानी कि अब मेरे को बताओ, आपने ना ये पढ़ा होगा एन की क्यूब माइनस का थ्री एन पढ़ा है, ठीक है। अब मैंने इसके अंदर तीन से मल्टीप्लाई और तीन से मल्टीप्लाई और करी है, तो तीन से मल्टीप्लाई मैंने ना ये वाला जो बच जाएगा, यानी कि वो मैंने इससे मल्टीप्लाई किया तीन से, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना, यहाँ पे इसको तीन से भी मल्टीप्लाई किया तब कहीं जाके हमारा यहाँ पे बत्तीस सौ चालीस इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन है और इसको देख लेते हैं, ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन को करने के लिए आप ऑप्शन से जाओगे, इसके अलावा आप अपना दिमाग नहीं चलाओगे ज़्यादा, ठीक है। तो ज़्यादा दिमाग चलाओगे तो इसमें क्या हो जाएगा, पजल हो जाओगे। अच्छा देखो आठ और ग्यारह दोनों से डिविजिबल है ये नंबर, ठीक है, इस तरीके से दे रखा है और ये डिविजिबल आठ और ग्यारह दोनों से डिविजिबल है। जब सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, आठ से देखता हूँ कोई नंबर आठ से डिविजिबल कब होगा। अब देखो यहाँ पे बी है ना, यहाँ पे तो मैं देखो ये बी चेक करूँगा वैल्यू, क्योंकि ग्यारह की वैल्यू चेक करने के लिए मुझको सारे के सारे वैल्यू पता होनी चाहिए और इसके अंदर काफ़ी लंबा होता है। तो मैं आठ का मेरे को चेक करना बहुत आसान है, सबसे पहले मैं आठ का करता हूँ। अगर मैं बी की जगह दो रखता हूँ तो क्या ये कट, आठ से कट रहा है क्या?
आठ से कटेगा कोई नंबर कब कटेगा, जब उसकी लास्ट की तीन डिजिट आठ से कट जाएंगी। तो मैं इसको देख लेता हूँ, यानी कि ये दो तो होगा नहीं, अगर मैं दो रखता हूँ तो ये आठ से नहीं कटता, ठीक है। लेकिन हाँ अगर मैं तीन रखता हूँ तो कट जाएगा, चार रखता हूँ तो देखो अगर मैं चार रखता हूँ तो भी नहीं कट रहा, आठ एकम आठ और बयालीस नहीं आता, देखो दो नहीं कट रहा, और पाँच रखता हूँ तो यानी कि आठ पाँच दो तब भी नहीं कटता। तो ये तो बहुत आसान क्वेश्चन था, इसके अंदर से तो आपको ये पेन भी नहीं चलाना था, ठीक है, इतना तो आपका क्या क्या आंसर हो जाएगा, यानी कि आपका थर्ड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आपको ग्यारह का चेक करना ही नहीं पड़ा। बाकी अगर ऑप्शन मैच कर रहे होते तो मेरे को चेक करना पड़ता, अदरवाइज मेरे को चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं थी इसके अंदर। क्वेश्चन नंबर सोलह देख लेते हैं। अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से रघु अपनी यात्रा को दो घंटे अट्ठाईस मिनट में पूरा करने में सक्षम है। यानी कि जो रघु भाई साहब हैं, जो रघु भाई साहब हैं वो दो घंटे में अड़तालीस, यानी कि जो उसकी स्पीड कितनी दे रखी है अड़तालीस किलोमीटर पर आवर है, और दो घंटे और अट्ठाईस मिनट में पूरा करने में सक्षम है। यानी कि उनकी जो डिस्टेंस होगी वो कितनी है, ठीक है। तो वो कैसे पता करोगे आप, यानी कि अड़तालीस इंटू में, अब आप इसको कैसे लिखोगे, यानी कि अड़तालीस को, यानी कि डिस्टेंस को अगर आप टाइम से मल्टीप्लाई कर दोगे तो टोटल डिस्टेंस आ जाएगा आपका। यानी कि मैं देख लेता हूँ आगे और क्या कह रहा है। यदि वह उसी दूरी को एक घंटा छत्तीस मिनट में तय करना चाहता है तो उसकी नई चाल बतानी कितनी हो जाएगी। सबसे सबसे पहले मेरे को क्या चाहिए, मेरे को चाहिए टोटल डिस्टेंस। टोटल डिस्टेंस के लिए क्या करता हूँ मैं, अट्ठाईस के बटे में साठ कर देता हूँ, और देखो चार सत्ते अट्ठाईस, चार एकम चार और चार पंजे बीस, ठीक है। अब तो नहीं करता, पंद्रह दूनी तीस और सात कितना हो जाएगा सैंतीस, यानी कि सैंतीस के बटे में कितना हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा। यानी कि टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये आपका टोटल डिस्टेंस आ गया। इसको मैं काट नहीं रहा, चलो काट देता हूँ। तीन एकम तीन, तीन छः के अठारह और तीन पंजे पंद्रह। आपके पास टोटल डिस्टेंस कितना आ गया सोलह इंटू में सैंतीस और अपॉन में कितना हो जाएगा पाँच। ये आपके पास टोटल डिस्टेंस आ गया। अब आपको ये डिस्टेंस कितने में तय करना है, यदि वह उसी दूरी को एक घंटा छत्तीस मिनट के अंदर, यानी कि एक घंटा और छत्तीस मिनट, यानी कि आ, इसको कैसे करेंगे, बारह तीन छत्तीस और बारह पंचे साठ, पाँच छः कम पाँच और तीन कितना हो जाएगा आठ के बटे में पाँच टाइम में ये ख़त्म करना चाहता है। तो फिर मैं क्या करूँगा, आठ के बटे में पाँच से इसको और कर देता हूँ, तो ये पाँच से ये पाँच कट गया और आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह, तो कितना हो जाएगा सैंतीस दूनी चौहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा उसकी स्पीड होनी चाहिए थी, तभी वो उस जो डिस्टेंस को वो क्या करेगा एक घंटा छत्तीस मिनट में पार कर देगा, ठीक है। इसको पॉइंटों में निकालने की कोशिश मत करना, कभी तो आप ऑप्शन मतलब इसकी डिस्टेंस को पॉइंटों में लेके जा रहे हो तो पॉइंटों में लेके जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप पॉइंटों में लेकर चले गए ना तो इस क्वेश्चन को तुम ना महासंग्राम कर दोगे, इसके अंदर आपको युद्ध लड़ना पड़ सकता है फिर। तो इस युद्ध से लड़ने के लिए, जो बचने के लिए आपको इस तरीके का आपको ब्रह्मास्त्र चलाना पड़ेगा।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर अठारह देखते हैं। गौरव ने छः रुपये में पाँच वस्तुओं के हिसाब से, यानी कि गौरव ने छः रुपये में क्या किया है, आपने पाँच वस्तुएँ खरीदी हैं और उन्हें ग्यारह रुपये में, यानी कि ग्यारह रुपये में उसने दस वस्तुएँ बेच दी, यानी कि ग्यारह रुपये में दस वस्तुएँ बेच दी उसने। ये तो आपका सीपी हो जाएगा और ये आपका एसपी हो जाएगा। बोल रहे हैं तो उसको हानि हुई है या फिर लॉस हुआ है, जो भी कुछ हुआ है वो आपको बताना है। अब एक बार बताओ मुझे, ऐसे मेरे को पता लगाना बहुत मुश्किल है, तो फिर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं जो थिंग्स हैं मैं यहाँ पे उनको मैं सेम कर लेता हूँ। इन थिंग्स को मेरे को सेम करने के लिए मैं क्या करता हूँ, इसको तो मैं दो से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो ये कितनी हो जाएंगी चीज़ें, यानी कि दस चीज़ें हो गई, और ये भी कितनी हो जाएंगी, दस चीज़ें हो जाएंगी। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई करता हूँ तो फिर मेरे को यहाँ से भी दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब कहने के मतलब ये है कि यहाँ पे ये बारह रुपये में कितनी चीज़ें खरीद रहा है, यानी कि दस चीज़ें, और ये बेच कितने की रहा है, यानी कि ग्यारह रुपये की, तो लॉस हो जाएगा ना दोस्त। कितने का लॉस हो जाएगा, एक का लॉस हो जाएगा, कितने पे, बारह पे, इंटू कितना हो जाएगा, हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा चार तीन बारह, और ये कितना हो जाएगा पच्चीस, यानी कितना हो जाएगा आठ सही एक बटा तीन, यानी कि ऑप्शन दो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन देख लेते हैं क्या हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको क्या रखोगे, देखो ये इस टाइप का क्वेश्चन है और यहाँ पे आपको ना वैल्यू रखोगे तो ज़्यादा आपको ईजी पड़ सकता है। ठीक है, तो कोशिश करना कि इस क्वेश्चन में आप वैल्यू रखोगे डायरेक्ट, यानी कि डायरेक्ट आप थीटा की वैल्यू रखो, और थीटा की वैल्यू रखोगे तो ईजी पड़ेगा, अदरवाइज इसके अंदर मुसीबत तो देखी दिखी नहीं है। अब देखो मेरे को थीटा की वैल्यू मैं कैसे इसके अंदर चुन सकता हूँ बहुत अच्छी बहुत अच्छी तरीके से। देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, यहाँ पे आपको वन दे रखा है। मैं सोचूंगा कि यहाँ पे भी अंडर रूट तीन है, तो मैं सोचता हूँ कि कोई एक ऐसी वैल्यू रखूँ जिससे अंडर रूट तीन कट जाए। तो फिर मैं क्या रख सकता हूँ, यानी कि तीस तो रख तीस तो रखूँगा नहीं, मैं साठ रख लेता हूँ। यहाँ पे थीटा की वैल्यू कितनी रख लेता हूँ, यानी कि थीटा की वैल्यू मैं साठ रख लेता हूँ। अब थीटा की जब वैल्यू मैं साठ रखूँगा तो फिर क्या हो जाएगा, देखो बाकी आप इसको ऑप्शन से भी वैसे भी कर सकते थे। ठीक है, कैसे, मतलब इसको बेसिक से आप सॉल्यूशन भी कर सकते थे। चलो अभी इसकी वैल्यू ना बाद में रखते हैं, ठीक है, इसकी वैल्यू बाद में रखते हैं, इसको वैसे ही सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, यानी कि पाँच कॉट थीटा प्लस में अंडर रूट तीन कॉसेक थीटा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा टू अंडर रूट तीन कॉसेक थीटा, और फिर क्या हो जाएगा तीन कॉट थीटा, इतनी चीज़ हो गई। ठीक है, कॉट थीटा हो गई। अब मैं क्या करता हूँ, यानी कि कॉट थीटा और आपके पास कॉसेक थीटा, इनको एक साइड लिख लेता हूँ और बाकी को मैं एक साइड लिख लेता हूँ। यानी कि ये जो कॉसेक थीटा इधर चला जाएगा और ये जो तीन कॉट थीटा है उधर इधर आ जाएगा, यानी कि पाँच कॉट थीटा माइनस का कितना हो जाएगा थ्री कॉट थीटा, और ये कितना हो जाएगा two under root three cosec theta minus का क्या हो जाएगा अंडर रूट तीन कॉसेक थीटा।
क्लियर हो गया। पाँच में से तीन जाएगा कितना बचेगा, यानी कि दो कॉट थीटा, और यहाँ से जाएगा तो कितना बचेगा, अंडर रूट तीन कॉसेक थीटा, अंडर रूट तीन कॉसेक थीटा। अब आप बताओ कि कॉट थीटा को आप क्या लिख सकते हो, यानी कि आप कॉट थीटा को क्या लिख सकते हो, यानी कि कॉस के बटे में साइन लिख सकते हो आराम से, कोई दिक्कत नहीं होगी। यानी कि आप इसको क्या लिख सकते हो, टू इंटू में कॉस के बटे में कॉसेक, कॉस के बटे में साइन थीटा। अब इस साइन थीटा को क्या लिख सकते हो, आप लिख सकते हो कॉसेक थीटा। तो ये ऊपर आके क्या हो जाएगा कॉसेक थीटा, और ये क्या हो जाएगा अंडर रूट थ्री, और ये कॉसेक थीटा। ये कॉसेक से ये वाला कॉसेक कट जाएगा और ये दो इसके नीचे चला जाएगा, यानी कि cos theta is equal to कितना हो जाएगा अंडर रूट तीन के बटे में दो। यानी कि कॉस थीटा, यानी कि थीटा की कौन सी वैल्यू पे ये वैल्यू अंडर रूट तीन के बटे में दो देगी, यानी कि थीटा की जगह आप अंडर रूट थीटा की जगह आप तीस रखोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे अंडर रूट तीन देखने को मिल जाएगा, यानी कि जो थीटा की वैल्यू होगी वो तीस हो जाएगी। देखो मैं यहाँ पे साठ ले रहा था तो ये गलत हो रहा था, तो ऑप्शन लेने में कभी-कभी तो समझदारी होती है और कभी-कभी आप हम ना समय बर्बाद कर देते हैं पेपर में, ठीक है। तो आपको इस तरीके से बेसिक भी आपको पता होना चाहिए था, ठीक है। तो थीटा की वैल्यू आपको तीस हो गई है, सिंपल से आपको यहाँ वैल्यू रखनी है और कुछ करना नहीं है, तो वैल्यू रख दो। यहाँ से मैं वैल्यू रखता हूँ, देखो सात के बटे में दो और कॉट थीटा स्क्वायर है, कॉट थीटा स्क्वायर है तो कितना हो जाएगा बताओ भाई, यानी कि कॉट थीटा स्क्वायर है तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे स्क्वायर है तो तीन हो जाएगा, माइनस का तीन के बटे में चार और कॉसेक तीस कितना हो जाता है, यानी कि दो दूनी चार हो जाएगा अपॉन यानी कि चार, यानी कि साइन स्क्वायर थीटा है तो कितना हो जाएगा तीस कितना होता है एक बटे दो, यानी कि एक बटे चार हो जाएगा, स्क्वायर है और तीन बटे दो दे रखा है, और टेन थर्टी कितना हो जाएगा, यानी कि वन बाई थ्री हो जाएगा, कितना हो जाएगा वन बाई थ्री हो जाएगा। अब जो कटता है उसको काट दो, यानी कि इस चार से ये चार कट गया और ये तीन से ये तीन कट गया और इस चार से ये चार कट गया, तो यहाँ पे कितना बचेगा, यानी कि सात या इक्कीस के बटे में दो, ऊपर देख लेते हैं, यानी कि सात या इक्कीस के बटे में दो और माइनस का तीन बच जाएगा, नीचे से क्या बचेगा वन प्लस में एक के बटे में दो बच जाएगा, ठीक है। यानी कि दो तिया छः, तो यहाँ से कितना बचेगा, यानी कि पंद्रह बचेगा, और यहाँ से कितना बोले दो तिया छः के बटे में दो तिया छः, यानी कि इक्कीस में से छः जाएगा तो पंद्रह के बटे में कितना हो जाएगा दो, और यहाँ से कितना बचेगा दो एकम दो और एक तीन के बटे में दो, ठीक है। ये दो से ये दो कट गया, तीन एकम तीन और तीन पंजे पंद्रह, ठीक है। तो आंसर कितना आ जाएगा, यानी कि पाँच इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से सॉल्यूशन रहा ये, आपको थोड़ा सा कैसा भी समझ सकते हो। देखो वैल्यू रखने से काफ़ी बार देखो यहाँ पे ना इतना तो पता है कि वैल्यू रखिए आंसर आ जाता हमारा, लेकिन अगर मैं साठ रखता तो देखो साठ रखता फिर मैं तीस रखता, तो इससे बढ़िया इतनी देर में मेरा ये हो गया। और ये तो मैं समझा रहा हूँ इसलिए टाइम लग रहा है, अब जब आप पेपर में करोगे तो यही स्पीड आपकी दो गुनी हो जाएगी।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस, एक जूसर मिक्सर का अंकित मूल्य कितना दे, कितने का है, यानी कि पचपन सौ का है। कितने का दे रखा है, पचपन सौ का। उस अंकित मूल्य पर तीन कार्मिक जो छूटे हैं वो कितनी है, चालीस परसेंट, तीस परसेंट और बीस परसेंट। तो जूसर मिक्सर का विक्रय मूल्य बताना है क्या हो जाएगा, यानी कि जो डिस्काउंट दे रहा है ये वो कितना हो जाएगा साठ, यानी कि चालीस का डिस्काउंट दे दिया तो कितना हो जाएगा साठ के बटे में सौ, तीस का डिस्काउंट दे दिया तो कितना हो जाएगा सत्तर के बटे में सौ, और बीस का डिस्काउंट दे दिया तो कितना हो जाएगा अस्सी के बटे में सौ। अब आपको देखो जो आपका आंसर होगा ना, देखो वो ग्यारह का मल्टीपल होगा ही होगा, ठीक है। तो ग्यारह का मल्टीपल आप चेक कर सकते हो, पाँच और एक छः, आठ आठ सोलह, सोलह में से छः ये नहीं होगा, और आठ पाँच तेरह, और यहाँ पे कितना हो जाएगा चार, तेरह में से चार जाएगा नौ, ये नहीं होगा। अब आप इसको देख सकते हो, यानी कि छः और एक सात और आठ आठ सोलह, सोलह में से सात जाएगा कितना बचेगा नौ। अब आप इसको देख लो, यानी कि चार और एक पाँच, आठ आठ सोलह, सोलह में से पाँच जाएगा कितना बचेगा ग्यारह। देखो ये आपका आंसर हो गया, ठीक है। ग्यारह का मल्टीपल आप डायरेक्ट चेक कर सकते हो, तो आपने डायरेक्ट चेक किया, डायरेक्ट आपका आंसर आ गया, इसको सॉल्व करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी किसी भाई को अगर संतुष्टि नहीं मिल रही है तो वो सॉल्व कर सकता है इसको। क्वेश्चन नंबर बीस देख लेते हैं। किसी त्रिभुज की भुजाओं का जो अनुपात दे रखा है वो कितना दे रखा है, वन बाई थ्री और वन बाई फाइव और वन बाई फोर। यहाँ से देख सकते हो, उसमें थोड़ा सा शायद धुंधला दिख रहा हो, यहाँ से देख लो। And its perimeter is one forty one centimetre, the differences between the greatest side and the smallest side. अगर मैं इसको रेशियो निकालता हूँ तो फिर मैं नीचे एलसीएम ले लेता हूँ। एलसीएम मैं क्या ले लूँ यहाँ पे, यानी कि मैं एलसीएम यहाँ पे साठ ले लेता हूँ। साठ मैंने एलसीएम ले लिया, यानी कि ये बीस हो जाएगा और ये आपका बारह हो जाएगा और ये आपका पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। कटता तो है नहीं, तो इसका मैं जोड़ लेता हूँ, बीस तीस चालीस और चालीस और कितना हो जाएगा सैंतालीस यूनिट की वैल्यू आपको कितनी रखी है एक सौ इकतालीस, यानी कि एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी तीन हो जाएगी, यानी कि ठीक है, हाँ एक यूनिट की वैल्यू आपकी तीन हो गई। तो बोल रहा है कि सबसे बड़ी भुजा वो कौन सी होगी पंद्रह, यानी कि बीस तिया कितना हो जाएगा साठ, और सबसे छोटी भुजा कि कौन सी है यानी कि पंद्रह, यानी कि पंद्रह तिया कितना हो जाएगा पैंतालीस, यानी कि साठ में से पैंतालीस जाएगा तो कितना बचेगा, गलत हो रहा है। अच्छा सबसे छोटी भुजा बोल रहा था वो कितनी है बारह, यानी कि बारह तिया कितना हो जाएगा छत्तीस, यानी कि साठ में से छत्तीस जाएगा तो कितना बचेगा चौबीस, इसका आंसर हो जाएगा। आप ऐसे भी कर सकते थे कि अगर आप देखो बीस और बारह का डिफरेंस कितना है, यानी कि आठ यूनिट है, और आपको पता है कि एक यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है तीन, यानी कि आठ, आठ इंटू में तीन कितना हो जाएगा चौबीस। तो आप ऐसे भी देख सकते हो, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको, आप लोगों को बहुत मज़ा और आ रहा होगा और आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लोगे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देख लेते हैं। यदि त्रिभुज पी क्यू आर, यानी कि ये त्रिभुज में पी क्यू आर बना लेता हूँ दोस्त, ठीक है। ये आपका त्रिभुज पी और क्यू और आर, यानी कि त्रिभुज पी क्यू आर की भुजा क्यू आर, ये आपकी जो एक लाइन हो गई क्यू आर हो गई। यहाँ पे आपको बिंदु एस देखने को मिल जाएगा। क्यू एस आपको दे रखा है दस, तो पता है तो क्यू आर है वो कितना है, क्यू आर आपका एटीन है, तो ये कितना हो जाएगा आठ हो जाएगा। और जो पी एस आर, यानी कि ये जो पी एस आर यानी कि पी एस आर, ये आपको मान लो थीटा, और क्यू पी आर यानी कि ये क्यू पी आर भी इसके बराबर है, तो ये भी मान लो थीटा, ठीक है। मैं पेन चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको डिस्टिंग्विश करने में ईजी ईजी हो जाए, ठीक है। ये थीटा मान लिया। अब मैं क्या करता हूँ, इसको मैं अल्फा मान लेता हूँ या बीटा मान लेता हूँ, इसको इसको मैंने बीटा मान लिया। अब देखो यहाँ पे आप किस तरीके से चीज़ें कर सकते हो, यानी कि आप क्या कर सकते हो इसके अंदर, जो त्रिभुज पी क्यू आर यानी कि त्रिभुज पी क्यू आर सिमिलर हो जाएगा किसके, त्रिभुज पी क्यू आर के, त्रिभुज पी क्यू आर सिमिलर हो जाएगा किसके, एस पी आर के, ठीक है, यानी कि एस पी आर के। अब देखो यहाँ से देखो कैसे बराबर हो जाएगा, ये जो ये बीटा है तो बीटा इसमें भी हो जाएगा और इस वाले में भी हो जाएगा, ये तो आपका कॉमन हो गया, ठीक है, ये आपका कॉमन हो गया, और ये थीटा और ये थीटा तो कॉमन है ही, तो बाकी बचा तीसरा एंगल, वो भी अपने आप क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। अगर ये अल्फा है तो आपका बचा ये वाला एंगल, सिर्फ ये वाला, ठीक है, ये एंगल भी क्या हो जाएगा आपका अल्फा हो जाएगा, ठीक है, इसमें कन्फ्यूजन मत करना। अब देखो यानी कि अगर मैं इस थीटा के सामने लेता हूँ तो क्या क्या हो जाएगा, यानी कि पी आर, और इस थीटा के सामने ले लूँगा तो कितना आ जाएगा, यानी कि क्यू आर बराबर। अब फिर मैं क्या ले सकता हूँ, अब मैं लेता हूँ लेता हूँ क्यू आर ले सकता हूँ, मेरे को क्या पूछ रहा है, पी आर पूछ रहा है, है ना, पी आर पूछ रहा है, तो फिर मैं क्या ले सकता हूँ, अल्फा के सामने देखो, अल्फा के सामने मैं क्या ले सकता हूँ, आठ ले सकता हूँ, इस अल्फा के सामने मैं एस आर ले सकता हूँ, ठीक है, एस आर ले सकता हूँ, और इस अल्फा के सामने मैं क्या ले सकता हूँ, पी आर ले सकता हूँ, ठीक है, पी आर ले सकता हूँ इस अल्फा के सामने। और आपको क्या निकालना है, पी आर ही तो निकालना है आपको, ठीक है, तो पी आर ये क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा, पी आर स्क्वायर हो जाएगा, और एस आर कितना है, यानी कि एस आर आपके पास दे रखा है आठ, और क्यू आर कितना दे रखा है, ये आपको दे रखा है अठारह, ठीक है, तो अठारह और आठ कितना हो जाएगा, आठ अट्ठे चौंसठ की छः, आठ एकम आठ और छः कितना हो जाएगा चौदह, यानी कि P R square is equal to कितना है एक सौ चौवालीस, तो पी आर कितना हो जाएगा यानी कि बारह, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ध्यान से देखना है इसके अंदर थोड़ा सा गड़बड़ ना हो जाए कहीं। देखो यानी कि देखो त्रिभुज पी क्यू आर एक पूरा दिख रहा है आपको, त्रिभुज पी क्यू आर और ये त्रिभुज एस पी आर, ये त्रिभुज एस पी आर क्या है, आपस में सिमिलर है, यानी कि इस थीटा के सामने आपको पी आर दिखाई दे रहा है, अपॉन में इस थीटा के सामने आपको पूरा क्यू आर दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब आपको क्या देखना है, यानी कि एस आर, यानी कि ये जो अल्फा के सामने आपको पूरा एस आर दिखाई दे रहा है वो कितना दे रखा है आठ, और इस अल्फा के सामने आपको पूरा पी आर दिखाई दे रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, पी आर हो जाएगा। आपको क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करके वैल्यू पुट कर देनी है, आपका आंसर आ जाएगा।
क्वेश्चन नंबर बाईस देख लेते हैं क्या कहता है। एक समचतुर्भुज की भुजाओं के वर्गों का योग, यानी कि एक समचतुर्भुज, समचतुर्भुज का मतलब इस तरीके से आपका एक समचतुर्भुज बन जाएगा, ठीक है। एक समचतुर्भुज भुजाओं के वर्गों का योग क्या कितना दे रखा है, यानी कि अगर मैं बात करूं ये x, ये x, ये x, ये x, इनकी वर्गों का स्क्वायर, इनकी वर्गों का स्क्वायर, इसका मतलब क्या है x square, x square, x square और ये एक्स स्क्वायर कितना हो जाएगा, यानी कि चार एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना दे रखा है सोलह सौ, चार एकम चार, चार चौक सोलह, और एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा चार सौ, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी बीस। क्लियर। उस समचतुर्भुज की भुजा का माप बताना है क्या हो जाएगा, यानी कि सिंपल सी बात है, तो कितना आ जाएगा बीस। बहुत नॉर्मल क्वेश्चन था, आसान क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर तेईस बोलता है एक त्रिभुज में यदि कोण एक दो तीन के अनुपात में है तो इन कोणों की सम्मुख भुजाओं का अनुपात बताना है क्या हो जाएगा। सिंपल सी बात है कि तीन दो तीन दो पाँच और एक छः, छः यूनिट की वैल्यू कितनी दे रखी है एक सौ अस्सी, एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो जाएगी तीस, तो ये एंगल कितने का हो जाएगा तीस का हो जाएगा, ये साठ का हो जाएगा और ये नब्बे का हो जाएगा। आपको सीधा सीधा दिखाई दे रहा है ये जो जो ट्राइंगल है वो क्या है, राइट एंगल ट्राइंगल है, ठीक है। तो अगर मैं इसको तीस मान लेता हूँ, ये साठ हो गई और ये क्या हो जाएगी आपके पास नब्बे हो जाएगी। कितनी हो जाएगी नब्बे हो जाएगी, यानी कि तीस के सामने एक होता है, साठ के सामने अंडर रूट तीन होता है और ये क्या होता है दो होता है, ये क्या होता है दो होता है। देखो एक यानी कि भुजा सामने ये एक आ गया और इस साठ के सामने अंडर रूट तीन आ गया और इस नब्बे के सामने दो आ गया, तो आंसर कितना हो जाएगा वन रेशो अंडर रूट तीन और अंडर रेशो में दो। इस तरीके का आपका आंसर हो जाएगा। देखो इसमें ना ये क्वेश्चन करने में बहुत ज़्यादा गल, गलती हो सकती है इस क्वेश्चन को करने में, जहाँ तक मुझे ऐसा लगता है। क्यों? क्योंकि देखो कहीं ना कहीं आप इस ऑप्शन को चेक करो और आप इस ऑप्शन को चेक करो तो कहीं ना कहीं ये दोनों सेम ही लग रहे हैं। सेम मतलब इन द सेंस मतलब इनका जो है इनकी पोजीशन चेंज की गई है, बाकी जो ऑप्शन में जो डिजिट है वो सेम है। तो कहीं आप इसको कैसे करोगे, ठीक है। तो जिस एंगल में ये बांटे गए हैं ना, ठीक है, उन्हीं एंगल में क्या करेंगे हम बांटने की कोशिश करेंगे, उसी एंगल के सामने की हम यहाँ पे भुजा लेंगे, ये चीज़ आप ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर चौबीस देख लेते हैं। ये क्या कह रहा है कि वन प्लस में चार एक्स स्क्वायर प्लस में सोलह एक्स की पावर फोर पाँच सौ बारह दी हुई है और आपको ये चौंसठ दे रखा है। सीधी सी बात है, आप क्या कर दोगे इस पाँच सौ बारह को चौंसठ से भाग कर दोगे, ठीक है। भाग करो कितना हो जाएगा आठ अट्ठे चौंसठ, आठ छः अड़तालीस, आठ चौक बत्तीस, आठ एकम आठ, आठ अट्ठे चौंसठ, आपका डायरेक्ट आंसर आ जाएगा आठ, ठीक है। इसको इसको थोड़ा सा खोल के बताना तो बताओ मुझे, ठीक है। यहाँ पे आप ध्या- चलो मैं खोल के बता देता हूँ आपको, कहीं या फिर आपको कि पता नहीं किस तरीके की हो गई चीज़ें। देखो यानी कि वन माइनस का टू एक्स प्लस में चार एक्स स्क्वायर और यानी कि वन प्लस में टू एक्स प्लस में चार एक्स स्क्वायर, ये किसके बराबर हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा मेरे भाई, ये हो जाएगा वन प्लस में चार एक्स स्क्वायर और प्लस में सोलह एक्स की पावर फोर, इसके बराबर हो जाएगा। अगर आप ये चीज़ और ये पूरी चीज़ क्या हो जाएगी, बराबर हो जाएगी। आपको इसकी वैल्यू तो दे रखी है चौंसठ, यानी कि इसकी वैल्यू चौंसठ दे रखी है, इसकी वैल्यू एक्स मान लो, ये पाँच सौ बारह दिया ही हुआ है, ये चौंसठ इसके नीचे आ जाएगा, कट के आठ आ जाएगा। यही आपका क्या है आंसर है, जो कि आपको ऑप्शन एक में देखने को मिल जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बाईस, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, ये अब आपका पच्चीस क्वेश्चन है। अब देखो इसके अंदर आप कैसे देखने को आ, मतलब क्या कर सकते हो। देखो इसके अंदर ना मैंने शुरुआत में जितने पेपर सेट करवाए हैं उसके अंदर मैंने इसी जो ये जो क्वेश्चन बनते हैं, देखो हर एक शिफ्ट में एक क्वेश्चन बनता है इस आ, मतलब इस तरीके से, तो इससे ना चार क्वेश्चन, चार वो बनते हैं एक फॉर्मूले, ठीक है। अगर वो आपको याद हो जाएंगे ना तो आप इसको बहुत ईजिली कर पाओगे। देखो आपको ये वैल्यू पूछ रहा है कि क्या हो जाएगी, सिंपल सी आप ध्यान से देखोगे ना इस चीज़ को, यानी देखो क्या ए का क्यूब बी का क्यूब प्लस में सी का क्यूब माइनस का three A B C is equal to में क्या हो जाएगा, यानी कि ए प्लस बी प्लस में सी और क्या हो जाएगा, यानी कि ए का स्क्वायर प्लस में बी का स्क्वायर प्लस में सी का स्क्वायर माइनस का ए बी माइनस का बी सी और माइनस का सी ए। आपको यहाँ पे क्या करना है, सिर्फ वैल्यू पुट कर देनी है और कुछ नहीं करना। अब देखो देखो अगर मैं इसका क्यूब करता हूँ तो कितना हो जाएगा, आठ एक्स की क्यूब। अगर मैं इसका करता हूँ तो कितना हो जाएगा, सत्ताईस वाई का क्यूब। इसका करता हूँ तो कितना हो जाएगा, चौंसठ एक्स, चौंसठ जेड की क्यूब। तो इस तरीके से ये जो है ना, ये डायरेक्ट इसी यही वाला फॉर्मूला है। तो आप इसकी जगह क्या लिख सकते हो, यानी कि यहाँ पे क्या लिख सकते हो आप, एक सौ पाँच लिख सकते हो माइनस का थ्री ए बी सी, यानी कि थ्री ए बी सी वो कितना हो जाएगा, देखो थ्री ए कितना दे रखा है दो एक्स और बी कितना दे रखा है तीन वाई और यहाँ पे जेड कितना दे रखा है यानी कि चार जेड। क्लियर, चार जेड यहाँ पे ये मल्टीप्लाई है। Is equal to में A plus B plus C कितना दे रखा है, यहाँ पे ग्यारह दिया हुआ है। ए क्या, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस सी का स्क्वायर यहाँ पे कितना दे रखा है, ये आपको नहीं पता, पता है या नहीं पता है, ठीक है। अब देखो यहाँ से यानी कि ए का स्क्वायर कितना हो जाएगा, यानी कि दो दूनी चार एक्स का स्क्वायर, ये तीन तिया नौ वाई का स्क्वायर और यहाँ पे चार चौक सोलह जेड का स्क्वायर। अगर आप दो तिया कितना हो जाएगा, यानी कि ए बी है ना, तो दो तिया कितना हो जाएगा माइनस का छः एक्स वाई और बी सी कितना हो जाएगा तीन चौक बारह वाई जेड और एट जेड कितना हो जाएगा चार दूनी आठ एक्स जेड। तो सिंपल सी बात ना, ये जो है, ये जो यहाँ पे आ रहा है ये सारा का सारा क्या है, यही दे रखा है इस तरीके से। तो यहाँ पे ग्यारह आ गया और इसको आप ए मान लो, ठीक है। तो एक सौ पाँच माइनस का तीन दूनी छः, छः तिया अठारह, अठारह चौक कितना हो जाएगा, यानी कि बहत्तर हो जाएगा। अठारह चौक कितना हो गया मेरे भाई, यानी कि बहत्तर हो जाएगा।
ठीक है, यानी कि कितना हो जाएगा बहत्तर एक्स वाई जेड हो जाएगा। ठीक है, और एक्स वाई जेड की वैल्यू कितनी दे रखी है, एक दे रखी है, तो एक्स वाई जेड तो एक हो जाएगा, क्लियर। और यहाँ पे क्या है आपका ग्यारह दे रखा है, और ये हो जाएगा ए। ठीक है, ये इसके नीचे आ जाएगा, एक सौ पाँच में से बहत्तर घटाओगे, पाँच में से दो जाएगा तीन, और दस में से सात जाएगा, बचेगा कितना, यानी कि तीन, पाँच में से दो जाएगा तीन बचेगा, तो तैंतीस के बटे में कितना हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह, ग्यारह तिया तैंतीस। इस तरीके का ये आपका आंसर हो जाएगा। और आपके जो पच्चीस क्वेश्चन है बहुत अच्छी तरीके से कंप्लीट हो गए हैं। और इस चैनल को यार ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जो भी इंपॉर्टेंट लिंक होने वाले हैं, ठीक है, वो आपको सभी मिल जाएंगे। बस, जय हिंद।